शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। ॐ श्रीकृष्णपरब्रह्मणे नमः। ध्यानश्लोकाः। पार्थाय प्रतिबोधितां भगवता नारायणेन स्वयं। व्यासेन ग्रथितां पुराणमुनिना मध्ये महाभारतम्। अद्वैतामृतवर्षिणीं भगवतीम् अष्टादशाध्यायिनीम्। अम्ब त्वामनुसन्दधामि भगवद्गीते भवद्वेषिणीम्। ॐ श्रीकृष्णपरब्रह्मणे नमः। ॐ कृष्णाय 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 नमः।
सभी को सुप्रभात और जय श्री कृष्ण। तो आज हम जो है वो गीता दर्पण का 61 एपिसोड पढ़ेंगे। गीता दर्पण जो है स्वामी रामसुख दास जी द्वारा रचित है और ये किताब सबसे बेस्ट है पढ़ने के लिए, क्योंकि गीता दर्पण जो है आप इसको मंगा सकते हैं और, और गीता पढ़ने के बजाय आप गीता दर्पण पढ़ेंगे तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि वो सारे मंत्र जो इधर-उधर गीता के जो डिफरेंट डिफरेंट श्लोक हैं जो इधर-उधर हैं डिफरेंट अध्यायों में, वो सारे एकत्र करके एक जगह रखे गए हैं। इसलिए गीता दर्पण जो है वो आप जब लोगों को बताएं तो भगवत गीता की बजाय गीता दर्पण बोलें, क्योंकि गीता दर्पण जो है वो ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड है और वो भगवत गीता को ही ठीक से ऑर्गेनाइज करके रखा गया है। सारे मंत्र जो एक ही, सारे जितने श्लोक हैं जिनका एक ही टॉपिक है वो एक जगह रखे हैं। अगर आप भगवत गीता पढ़ेंगे तो वो सब बिखरे हुए हैं, लेकिन जब आप गीता दर्पण पढ़ेंगे तो वो सारे एक टॉपिक के अंदर हैं।
इसलिए जब आपको किसी को सजेस्ट करना हो तो भगवत गीता की जगह गीता दर्पण बोलिए, गीता दर्पण पढ़ने को, वो ज़्यादा इजी है समझने के लिए भी। और तो आज हम जो है वो 61 टॉपिक करेंगे जो है गीता में सत चित्त और आनंद। द्वावेव सच्चिदानंदौ प्रोक्तो जगत जनार्दनौ द्वयोरंतरम में तत्तु सदा अस्थिरम सदा स्थिरः। तो गीता में सन, चित्त और आनंद, इन तीनों का वर्णन आता है, लेकिन वेदांत ग्रंथों में इन तीनों का जैसा क्रम से वर्णन आता है वैसा क्रम से वर्णन गीता में नहीं आता, क्योंकि गीता जो है वो एक सिद्धांत ग्रंथ है, प्रक्रिया ग्रंथ नहीं है। तो सत जो शब्द है वो सत्ता का वाचक है, और जो चित्त शब्द है वो ज्ञान का वाचक है, और जो आनंद शब्द है वो सर्वोपरि सुख का वाचक है। तो सबसे पहले हम सत पे चलते हैं। तो सत्ता जो है वो दो प्रकार की होती है, एक तो स्वतः सिद्ध अविकारी सत्ता और उत्पन्न होने वाली विकारी सत्ता। अविकारी सत्ता जो है वो परमात्मा एवं जीवात्मा की है और विकारी सत्ता संसार एवं शरीर की है। अविकारी सत्ता का कभी अभाव नहीं होता, ना भावो विद्यते सतः, और विकारी सत्ता का कभी भाव नहीं होता, ना सतो विद्यते भावः। यानी कि जो परमात्मा है उसकी सत्ता जो है वो परमानेंट है, और जो प्रकृति है वो विकार वाली सत्ता है, ठीक है। तो उत्पन्न होना है, रूप से दिखना, बढ़ना, परिवर्तित होना, क्षीण होना, नष्ट होना, ये छह विकार अविकारी सत्ता में नहीं होते। ये तीन टाइप के जो दोष हैं, तीन टाइप के नहीं, सिक्स टाइप के जो दोष हैं, क्या है रूप से दिखना, बढ़ना, चेंज होना, अ, अ, मतलब क्षीण होना यानी कमजोर होना, नष्ट होना, ये छह तरह के अविकारी सत्ता जो है वो अम, अ, मतलब वो अविकारी सत्ता में नहीं होते, यानी परमात्मा की सत्ता में नहीं होते। अर्थात वो सत्ता इन छह भाव विकारों से रहित है। ये छह भाव विकार विकारी सत्ता में होते हैं। जैसे संसार एवं शरीर उत्पन्न होता है, उत्पन्न होने के बाद है रूप से दिखता है, मतलब मेरा शरीर है, ये बढ़ता है, ये परिवर्तित होता है, अर्थात एक अवस्था को छोड़कर दूसरी अवस्था को प्राप्त होता है, फिर क्षीण हो जाता है। जब हम बुढ़े हो जाते हैं तो क्षीण हो जाता है और नष्ट हो जाता है। तो ये विकारी सत्ता है। तो गीता में उपयुक्त दोनों सत्ताओं का वर्णन एक साथ ही हुआ है। जैसे गतिशील प्राणियों में जो गति रहित है, विषम प्राणियों में जो सम रूप से स्थित है और नष्ट होने वाले प्राणियों में जो विनाश रहित है।
संपूर्ण विभक्त प्राणियों में जो विभाग रहित है, जिसके अंतर्गत संपूर्ण प्राणी हैं और जो संपूर्ण प्राणियों में ओत-प्रोत है इत्यादि। तो दोनों का जो विवरण है वो एक साथ ही आता है गीता में। ज्ञान, अब चलते हैं चित्त पे। ये तो हो गया सत, कि दो तरह तरह का सत है। अब चित्त क्या है? तो ज्ञान जो है वो चित्त है। तो चित्त जो ज्ञान है वो भी दो प्रकार का होता है, एक होता है कारण निरपेक्ष और एक होता है करण सापेक्ष। तो परमात्मा और अपने स्वरूप का ज्ञान यानी बोध करना निरपेक्ष है, क्योंकि वो ज्ञान स्वयं से होता है, क्योंकि आप अंदर से अनुभव करते हो अपने आप को। इंद्रियां, मन आदि करणों से नहीं, ये टूल्स जो हैं आपकी इंद्रियां, मन, आंख, मुंह, नाक, इनसे नहीं करते हो। तो ये कारण है, ये मतलब ये करण है, करण, इंद्रियां जो हो गई, मन हो गया, ये सब। संसार और शरीर का ज्ञान करण निरपेक्ष ज्ञान सबका प्रकाशक है। इसी ज्ञान से सबको प्रकाश मिलता है। इसी से मन, बुद्धि, इंद्रियां सब प्रकाशित होती हैं, परंतु करण सापेक्ष ज्ञान प्रकाश्य है। ठीक है, तो ये खुद से प्रकाश करने वाला नहीं है, बल्कि ये प्रकाशित होता है। जैसे देखिए आप, सूरज है, उसकी चमक से ही तो ये चंद्रमा और ये सब प्रकाशित होते हैं, इनमें अपनी लाइट नहीं है। गीता में उपयुक्त दोनों ज्ञानों का वर्णन भी प्रायः एक साथ ही हुआ है। जैसे वह परमात्मा संपूर्ण ज्योतियों का ज्योति है, अर्थात संपूर्ण ज्ञानियों का ज्ञान है। वह परमात्मा संपूर्ण इंद्रियों से रहित होने पर भी संपूर्ण विषयों को प्रकाशित करता है। उस परम पद रूप परमात्मा को सूर्य यानी नेत्र, चंद्रमा यानी मन और अग्नि यानी वाणी प्रकाशित नहीं करते, किंतु उससे ये सूर्य नेत्र आदि प्रकाशित होते हैं परमात्मा की वजह से। तो सूर्य किसको, नेत्र जो है किसको रिप्रेजेंट करते हैं? सूर्य को, और वाणी जो है वो अग्नि को, और मन जो है वो चंद्रमा को। तो ये प्रकाशित होते हैं, ये खुद से नहीं है प्रकाशित। अब आते हैं आनंद पे। तो सुख भी जो है वो दो भी वो भी दो प्रकार का होता है। एक है पारमार्थिक सुख और एक होता है लौकिक सुख। पारमार्थिक सुख जो है वो परमात्मा स्वरूप है। ये सुख तीनों गुणों से अतीत है। ये सुख जो है वो सांसारिक सुख दुख से रहित है। इसी सुख को गीता में अक्षय सुख यानी आत्यंतिक सुख और अत्यंत सुख कहा गया है। परंतु लौकिक सुख जो है वो नाशवान है और तीनों गुणों वाला है। राजस और तामस सुख तो लौकिक हैं ही, उत्पन्न होने वाला होने से सात्विक सुख भी लौकिक ही है। गीता में लौकिक सुख का वर्णन प्रायः दुख के साथ हुआ है, जैसे शीतोष्ण सुख दुख सुख दुखदाह सम दुख सुखम, या फिर सुखेशु विगत स्पृह, या फिर शीतोष्ण सुख दुखेशु, या फिर सम दुख दुख सुख या फिर शीतोष्ण सुख दुखेशु या फिर सम दुख सुख या सुख दुख संज्ञा आदि। तो तात्पर्य है कि परमात्म तत्व भी सच्चिदानंद यानी सत, चित्त और आनंद है और संसार भी सच्चिदानंद है, परंतु इन दोनों के सच्चिदानंद पने में अंतर है। परमात्म तत्व और सच्चिदानंदपना सबके लिए अनुभूत नहीं है। मनुष्य जब साधन करता है, सत्संग करता है, परमात्मा की तरफ चलता है, तब परमात्मा का सच्चिदानंदपना उसके अनुभव में आने लगता है। पारमार्थिक मार्ग में वो ज्यों-ज्यों आगे बढ़ता है त्यों-त्यों उसमें विलक्षणता आती ही रहती है, परंतु संसार का जो सच्चिदानंदपना है वह सबके अनुभव सिद्ध है। संसार की जो सत्ता है, है पना है, ज्ञान यानी समझ है, सुख है, वे सभी उत्पन्न और नष्ट होने वाले हैं। वे पहले भी नहीं थे और पीछे भी नहीं रहेंगे तथा जिस समय उनका भान होता है उस समय भी वो प्रतिक्षण नष्ट हो रहे हैं, अभाव में जा रहे हैं। इसलिए बुद्धिमान मनुष्य को चाहिए कि वो उत्पन्न और नष्ट होने वाले सांसारिक सच्चिदानंद में न फंसे। परमात्मा को सत्य कहने का तात्पर्य है कि वो परमात्मा असत से विलक्षण है, वहां असत है ही नहीं। जैसे उत्पन्न होने वाली वस्तु को अंगलर अंगली निर्देश करके बता सकते हैं, ऐसे उस परमात्मा को अंगली निर्देश करके नहीं बता सकते। उस परमात्मा को चित्त कहा है, पर वह चित्त सांसारिक प्रकाशक अप्रकाश, ज्ञान अज्ञान, जड़ चेतन जड़ की तरह नहीं है। कारण कि सांसारिक प्रकाश अप्रकाश की अपेक्षा से है, अर्थात जहाँ नेत्र काम करते हैं वो प्रकाश है और जहाँ नेत्र काम नहीं करते हैं वो अप्रकाश है। सांसारिक ज्ञान अज्ञान की अपेक्षा से, अर्थात जहाँ बुद्धि काम करती है वो ज्ञान है और जहाँ बुद्धि काम नहीं करती वो अज्ञान है। सांसारिक चेतन जड़ की अपेक्षा से है, परंतु परमात्मा इस तरह अप्रकाश, अज्ञान और जड़ की अपेक्षा चित्त नहीं है। जहाँ अप्रकाश, अज्ञान और जड़ता का अत्यंत अभाव है। तात्पर्य है कि उस परमात्मा में अप्रकाश, अज्ञान और जड़ता है ही नहीं। संसार में एक सुख होता है और एक दुख होता है, एक शांति होती है और एक अशांति होती है। ये सभी द्वंद्व हैं। पारमार्थिक सुख यानी आनंद में दुख अशांति का अत्यंत अभाव है। यह सुख सांसारिक सुख शांति से सर्वथा अतीत है। तात्पर्य है कि पारमार्थिक सत, चित्त और आनंद ये तीनों ही द्वंद्वातीत हैं।
बस आज के लिए इतना ही है। अ, जी, मैंने महादेव को कभी ब्लॉक करा ही नहीं है। मैंने उनको कहा था, वार्निंग दी थी कि मैं आपको ब्लॉक कर दूँगी अगर आप जाति का लिखेंगे, पर मैंने उन उनको कभी ब्लॉक करा ही नहीं। इसी के साथ ही जय हिंदू राष्ट्र। मिलते हैं। अ, अच्छी बात है दिव्या जी, खुद से research हमेशा करनी चाहिए। तो अब हमारा जो मेन स्ट्रीम है वो है आज सनातन सभा है, आज ट्यूसडे है, मंगलवार, तो सनातन सभा है और हमारी सनातन सभा अब से ठीक एक घंटे बाद शुरू होगी। तो मिलते हैं एक घंटे बाद। जय हिंदू राष्ट्र।